टिक्री बॉर्डर पर 30 दिन से आंदोलन कर रहे किसानों ने अपनी अगली रणनीती के तरफ कदम बढ़ा दिये हैं तीनों क्रिश्य कानूनों को वापस लेने के लिए सरकार पर दबाव बनाने के लिए किसानों ने आज से सभी टोल फ्री करने शुरू कर दिये साथ ही अब टिक्री बॉर्डर पर पुरुष किसानों की जगह महिला किसानों ने भूख हड़ताल शुरू कर दी है इसी के चलते 11 महिलाएं मंच पर 24 घंटे के उपवास पर बैठ कई इससे पहले चार दिन से पुरुष किसान उपवास पर बैठे थे टिकरी बॉडर पर हमारे समधाता प्रवेड धनकड ने महिला किसानों से बात चीत की 27 को परधान मंतरे के मन की बात पर किसान बजाएंगे ताली और ठाली सरकार को तीन किर्शी कानूनों पर जुखाने के लिए किसान एक जूट है, संग्टित है और सहीमें तरीके से रननिती बदल-बदल कर सरकार पर दबाव बनाने का काम कर रहा है किसानों ने जहां आज से तीन दिन के लिए टोल फ्री अभियान दोबारा शुरू किया है वहीं टीकरी बूटर के धरनास्तल पर महिला किसान धरने पर बैट गई हैं भू करदाल पर बैठी हैं ये महिलाएं अगले 24 गंटे तक भू करदाल करेंगी कल तक पुरूश किसान इस दरनास्तल पर इस मंच पर पेगरे बोडर के मंच पर भू करदाल पर बैठी थे आज महिलाएं बैठी हैं लेकि बुजर्ग महिला भी है यूवती भी है तमाम महिलाएं ये संदेश देना चाहती हैं कि तीन किर्शी कानूनों के इस जंग में महिलाएं भी कंदे से कंदा मिला कर पुरू के साथ आगे बढ़ रही हैं सिदा महिलाओं से बात कर लेते हैं जो भू करदाल पर बैठी हैं आज आप लोग भूगरताल पर हैं, कल तक यहां पुरुष किसान भूगरताल पर बैटे थे, क्या संदेश देना चाहेंगे सरकार को? आप यही बताना चाहरे हैं, मौधी जी को, कि आप यह जो किसानों की मांगी हैं, को जल्दी पूरा करें, और महिला हैं, अगर हम खेतों में कंदे से कंदा मिलाकर पुरुष के साथ काम कर सकते हैं, तो अगर आज भूगरताल की बात है, तो हम अपने किसान भायों को अकेला पूखा क्यों मरने दें, हम महिला सकती बिल्कुल के कंदे से कंदा मिलाकर इस अंदोलन में अपना सहयोग दे रहे हैं, फिछले एक महिने से हम लोग सुबह से श्याम तक ही रहते थे, और दो दिन तो हमने भूख खड़ताल नीचे बैठ के किया है, क्योंकि महिलाओं को प प्रधान मंतरी मन की बात करेंगे, 27 तारीक को आज किसानों से समवाद करेंगे, किसान सम्मानने दी भी जारी करेंगे, और यहां पर महिलाएं, आप लोग भूख खड़ताल पर बैठे हैं, हम तीन दिन से बैठे हैं, हमें पूरा विश्वास है, अगर हम कलती से बाइब समवर्ड्स हम लिख लेते हैं, उसको रख करके मिटाने मिटाते काफी समय लग जाता है, ऐसे ही गलती हमारे प्रतान जी से हो गई है, रख करते करते दख चुके हैं, आप वो दुबारा फिर उस रूख, वर्ट्स को दुबारा फिर से लागू करेंगे, सही तरीके से ही है, किसान परिवार के महिलाएं हैं, इस देश का हर वर्गिन किर्शी कानूनों से प्रभावित होगा, बज़ूर महिलाएं भी हमारे साथ हैं, आप बताएं कि आप भू खर्दाल पर आज बैठे हैं, कल तक यहां पुरुष किसान बैठे थे, क्या कहना चाहेंगे सरकार सरकार पर क्या दबाव बनाने हैं? लेकिन सरकार तो बुला रहे हैं ना बाचीत के लिए, जा क्यों नहीं रहे हैं किसान? लेकिन सरकार क्यों जबरदस्ति कर रहे हैं? महिलाएं भी कह रहे हैं कि यह कानून हमें चाहिए नहीं, तो सरकार क्यों जबरदस्ति कर रहे हैं? तो बारा से एक पर फिर नहीं महिलाओं से जानते हैं कि इन कानूनों में ऐसी क्या कमिया है, जो इनको लगती हैं? क्या कमी हैं इन कानूनों में, जो आप लोग चाहते हैं कि सुधार नहीं वापिस हों? क्या आपने पाल कानूनों में तीरों किर्शी कानूनों से एक ही डर है, कि मंडी सिस्टम कतम हो जाएगा, MSP कतम हो जाएगी और खेती संकट में आ जाएगी यह महिलाई आज इसलिए पुगरदार पर बैटी है ताकि सरकार को यह जान लेना थाए यह मात्र शक्ति पुर्सों के साथ कंदे से कंदा मिला कर इसांदोलन में सक्रिय भागिदारी ने बार रहे है और इन सडकों के मोर्चे पर यह माईलाई भी तब तक डटी रहेंगी जब तक इनकी लड़ाई इनके हक में नतीजा लेकर नहीं आती तीनों किर्शी कानूं रद रही होते प्रभीन कमार्दंकर पंजाब के इसलिए टेक रिक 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 रिक